गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं रचना शर्मा आपका अपने YouTube channel Sharma study house में वेलकम करती हूँ। तो बच्चों, आज हम 7th class की इंग्लिश की वर्कशीट सोल्व करने वाले हैं, जो कि आपकी वर्कशीट नंबर 14 है और आपकी 10-11 November की वर्कशीट है। एज यू ऑल नो, आपको सबको पता है कि यहाँ पे आपको नाम लिखना है और यहाँ अपने क्लास टीचर का नाम। बच्चों, आपको टेलीफोन पर बातें करना पसंद है ना, सभी को पसंद होगा, अपने दोस्तों से स्पेशली। तो आज हम दो दोस्तों की बात, बातें हैं, नीचे जो दोस्त समर और दीपक बात कर रहे हैं उनकी बातों को पढ़ते हैं, उन्होंने टेलीफोन पर बात की है। तो पढ़ना शुरू करें। समर, समर बोल रहा है, good evening Deepak. Deepak good evening, how are you, तुम कैसे हो? You did not come school today, तुम स्कूल आज नहीं आए। आर यू फाइन, क्या तुम ठीक हो? दीपक कहता है, Samar I have fever so I did not come to school, मुझे आज बुखार था इसलिए मैं स्कूल नहीं आ पाया। दीपक बोलता है। समर कहता है, ओ आर यू टेकिंग मेडिसिन, क्या तुम दवाई ले रहे हो? दीपक बोलता है, yes I am taking medicine and doctor has advise me to take rest 2 और 3 डेज। मैं दवाई तो ले रहा हूँ लेकिन डॉक्टर ने मुझे 2-3 दिन का रेस्ट करने के लिए बोला है। समर कहता है, टेक मेडिसिन, दवाई लेते रहो एंड प्रॉपर रेस्ट और आराम करो, you will be fine soon, तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगे। दीपक कहता है, थैंक यू डियर, धन्यवाद dear, I have written an application, मैं एक एप्लीकेशन लिख के दूंगा, क्या तुम will you please give my sick leave application to your class teacher, क्या तुम हमारे क्लास टीचर को मेरी एप्लीकेशन दे दोगे? समर कहता है, yes I will give, take care Deepak, हाँ मैं दे दूंगा। दीपक तुम अपना ध्यान रखो। बच्चों आप भी तो यही करते हो ना, आप, आप बीमार होते हो तो अपने फ्रेंड को किसी को एप्लीकेशन देने जाते हो कि मेरी आपका, आपका ही कोई क्लासमेट होता है कि बेटा आप देने जाते हो ना कि मुझे मेरी एप्लीकेशन दे देना मैम को, तो ये ऐसे ही एप्लीकेशन दी जा रही है। अब उस एप्लीकेशन देने के लिए आपको एप्लीकेशन लिखना आना चाहिए। तो आज हम आपकी प्रैक्टिस जो कराएंगे वो एप्लीकेशन लिखने की ही होगी, जो कि sick leave की एप्लीकेशन होगी, बीमारी की छुट्टी के लिए। अब देखिए पढ़ना शुरू करते हैं आगे। सपोज यू आर इल, आप सपोज करो, कल्पना करो कि आप बीमार हो। You need to be on leave, तुम्हें छुट्टी पर रहने की आवश्यकता है। How will you inform your school, तुम कैसे अपने स्कूल को इन्फॉर्म करोगे? One way is writing an application and giving it to the class teacher, आपको अपनी एप्लीकेशन लिखनी है और अपने क्लास टीचर को देनी है। Given below the format and application, नीचे एक एप्लीकेशन का फॉर्मेट दिया गया है, आपको फिल जो खाली स्थान है fill the blanks below the right and application, आपको फिलअप्स फिल करके क्या करना है, एप्लीकेशन लिखनी है। तो देखिए application to the principal to your school asking for 2 days sick leave, आपको 2 दिन की छुट्टी के लिए, बीमारी की छुट्टी के लिए एप्लीकेशन लिखनी है। तो जैसे कि आपको आता भी होगी एप्लीकेशन लिखनी बच्चों, एप्लीकेशन आप लिखना शुरू से स्टार्ट कर देते हो, सिक्स में लिखी होगी आपने, तो पहले लिखेंगे द प्रिंसिपल, नेक्स्ट लाइन में लिखोगे अपने स्कूल का नाम, जो भी आपके स्कूल का नाम है, आर एस एस जो भी, जी एस के भी जो भी है, जी एस के V. अब यहाँ पर लिखेंगे एड्रेस अपने स्कूल का, जो भी है आपका स्कूल दयालपुर में है तो दयालपुर लिखिए, खजूरी में है तो खजूरी में लिखिए, तो हम दयालपुर लिखते हैं यहाँ पर, दयालपुर। या आपका यमुना विहार में तो आप यमुना विहार लिखिए। न्यू दिल्ली, अब यहाँ पे दिल्ली कौन सी लगती है दयालपुर में, हमारे इस एरिया में one one zero zero nine four. अब डेटेड है, डेटेड आज है 11 November 2020। इस तरह से डेट लिख दी, सब्जेक्ट लिख दिया हमने नेक्स्ट लाइन में sick leave. देखिए बच्चे ध्यान देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, पहले the principal, school का नाम, एड्रेस, न्यू दिल्ली, डेट, फिर सब्जेक्ट लिख दिया आपने। आगे लिखेंगे रिस्पेक्टेड सर और मैडम। अगर आपके स्कूल में प्रिंसिपल लेडी प्रिंसिपल हैं तो सर लिख, मैडम लिखेंगे, और अगर जेंट्स प्रिंसिपल हैं तो सर लिखेंगे। विद ड्यू रेस्पेक्ट, सम्मान के साथ, this is inform you to, आपको मैं इन्फॉर्म करती हूँ that I am student of class seventh A, मैं सेवन्थ ए की क्लास की बच्ची हूँ, स्टूडेंट हूँ आपके स्कूल में। I am not well today, मैं ठीक नहीं हूँ आज, मैं आज अच्छी नहीं हूँ। I am suffering from fever, बताया था ना ऊपर फीवर हो रखा है, तो I am suffering from fever, मुझे बुखार है। काइंडली ग्रांट मी, यहाँ पर क्या आएगा बच्चे, यहाँ पर आएगा लीव, छुट्टी मांगनी है ना आपको, L E A V E, यहाँ आ गया आपका लीव फॉर टू डेज। अब कौन कौन दिन की छुट्टी चाहिए आपको? आज जैसे 11 November है, आज आपकी तबीयत खराब है, 11 November से और 12 November, ठीक है। तो आपने ये दो दिन की छुट्टी ले ली, परमिशन ले ली, thank you, धन्यवाद। Your, yours obediently, आपकी आज्ञाकारी, आपका आज्ञाकारी शिष्य, जो भी आपका नाम है आपको नाम लिख देंगे यहाँ पर, सोनिया या सोनू, जो भी नाम है आपका। और यहाँ क्लास लिख देंगे सेवन्थ ए। और बच्चे यहाँ पर अपना रोल नंबर ज़रूर लिख देना, क्योंकि रोल नंबर पर ही मैडम आपकी जो आपकी एप्लीकेशन मार्क करेंगे। रोल नंबर आठ, दस या बारह जो भी है आपका रोल नंबर बारह, इस तरह से आप लिख देंगे। तो बच्चों आपको एप्लीकेशन आपको लर्न भी कर लेनी है लिखने के बाद, क्योंकि आपके एग्जाम में आती है। बड़ी छोटी सी एप्लीकेशन है, दो लाइनों की एप्लीकेशन है, आप बड़ी आसानी से याद कर लेंगे। तो इसको लिख कर याद कर लेना बच्चों, आपके काम आएगी ये, तो आपके एग्जाम में भी आएगी। तो बच्चों आपकी वर्कशीट खत्म होती है आज ये। आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.